अब रुकना नहीं है आपने 10 से 15 दिन बचे हैं, लग जाइए। मैंने 10-12 दिन में income tax खत्म करने का ठाना हुआ है, आप भी करिए। मैं गारंटी लेता हूं आप 6 घंटे काम करिए, मैं 8 घंटे काम करके दिखाऊंगा। तो आप स्टार्ट कर दीजिए, फिर मिलेंगे।
चलिए आज का एजेंडा जो है, एजेंडा क्या है सर? income tax और income tax को कैसे स्टडी किया जाए। काफ़ी सारे बच्चे परेशान इसको लेके हैं। एक तो एग्जाम के बिटवीन शायद छुट्टी कम है, छुट्टी कम है, एक हॉलीडेज गिवन है। दूसरा सर, एक हॉलीडेज के अंदर अभी तक मैं शायद पिचानवे वीडियोस में अपलोड कर चुका हूं, तो जितनी क्लासेस हो गई सर, एक साथ सबको देखना, फिर सबको रिवाइज करना, उसके साथ साथ कैसे पॉसिबल होगा? तो जब तक हम स्ट्रेटेजी नहीं बनाएंगे तो नॉट पॉसिबल। तो बड़ी सीधी सी बात है कि मैं आपका सिलेबस अगर देखूं तो सर ये हमारे पांच यूनिट है। पांच यूनिट में से इस वाले यूनिट को आप एक प्रकार से अभी कट कर दीजिए, क्योंकि ये रेगुलर कॉलेज में इंटरनल का पार्ट है। एग्जाम में इसमें से बड़े छोटे-छोटे से थ्योरेटिकल सवाल आते हैं। तो पहले तो एक बर्डन खत्म हो गया सर, ये वाला पार्ट हमारा नहीं है। मैं धीरे-धीरे करके आऊंगा, तो हमें जो पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ना है, किस टॉपिक में क्या है, क्योंकि काफी सारे बच्चे क्या करते हैं, du के साइड से अपना सिलेबस डाउनलोड किया, उसके बाद फिर मैच करना चालू किया किताब से, फिर किताब में देखा भैया उन्नीस चैप्टर आपकी किताब में मेरे ख्याल अठारह उन्नीस चैप्टर के काउंटिंग में दे रखा है बुक्स के, बुक के अंदर। फिर बच्चे परेशान होते हैं, सर उन्नीस चैप्टर है, आपने तो अभी तक चार ही चैप्टर कराया, तीन ही चैप्टर कराया, इसमें बुक में तो उन्नीस बीस चैप्टर दे रखा है। तो उससे क्या होते हैं, और ज्यादा वो पैनिक कर लेते हैं कि अब तो नहीं होगा, कैसे करेंगे। पढ़ने का सिंपल सा स्ट्रेटेजी है, मैं टाइम के साथ बताऊंगा कि आप रिवीजन भी करेंगे ना, क्योंकि दस के बाद आपका टेस्ट भी होगा, तो किस तरीके से आपको करना है नहीं करना, वो सारी बातों को आप ध्यान से सुनिएगा और उसको नोटिंग भी करिएगा। सर यूनिट नंबर वन में क्या पूछा गया है? Basic concept. Sir basic concept में क्या बताया गया? सर बेसिक कॉन्सेप्ट में income tax का बैकग्राउंड, कि हमारे डायरेक्ट टैक्स होते हैं, इनडायरेक्ट टैक्स होते हैं, इसका एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है। मैं आपका बर्डन हटाते जा रहा हूं सर। हाँ, इसके अंदर अब जो बेसिक कॉन्सेप्ट है इसके अंदर पर्सन की डेफिनेशन आपको पता होना चाहिए, असेसमेंट ईयर पता होना चाहिए, आपका एसएससी पता होना चाहिए और प्रीवियस ईयर पता होना चाहिए। एग्रीकल्चर इनकम को अभी मैं मार्क नहीं कर रहा, मैं एक एक पॉइंट को मार्क करता जाऊंगा। सर इसको अगर जितने मैंने अंडरलाइन किए हैं ये, इसको पढ़ने में पता है कितना टाइम लगेगा? हार्डली टू आवर्स, दो घंटे में चैप्टर खत्म है सर। ये वाला पॉइंट जो मैंने अंडर मार्क किया है, और ये जब आप कर लेते हैं तो आपके एक चैप्टर पूरा फिनिश्ड हो जाता है एज पर आपके बुक जो गिवन है आपको, चाहे आपका गिरीश आहूजा है, चाहे वीके सिंघानिया है। तो du का सिलेबस देने का तरीका अलग है। du तो बोलती है पांच ही चैप्टर है भाई हमारे तो, लेकिन फिर उसको चैप्टर में डिवाइड करें तो इसके लिए आपको कितना टाइम लगना चाहिए, मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपका टू आवर्स। और इसमें से सर एग्जाम में आएगा क्या दो घंटे लगेंगे तो बड़ा कम लग रहा है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आएंगे सवाल। पढ़ने का पहला तरीका, इसको ध्यान रखिएगा, दो घंटे में आपको खत्म करना है ये किसी भी तरीके से। सर इसके बाद हम आगे बात करें, आगे एग्रीकल्चर इनकम और रेजिडेंशियल स्टेटस, मैं पॉइंट भी कर देता हूं। सर रेजिडेंशियल स्टेटस को आप प्रायोरिटी बेसिस पे ले, इसको करने के लिए आपका वन डे जाएगा, वन डे, इसको करने में वन डे, जिसके अंडरलाइन मैं करूंगा वो एग्जाम में आएगा, जिसके नीचे मैं अंडरलाइन नहीं करूंगा मैं बताता भी जाऊंगा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है या नहीं है। तो सर रेजिडेंशियल स्टेटस आप सभी ने भी करा है, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, आप एक दिन में इजीली खत्म हो सकते हो। वही 182 डेज आपका 63, 65 days, 120 days, exception case, Indian origin, उसके बाद वो इनकम वाले जो चार्ट बनाए थे हमने वो सारा करना है जिसमें यस और नो देखा था। सर इसके बाद अब बचता है एग्रीकल्चर इनकम और एग्जेम्प्टेड इनकम। मैं हर बच्चों को कहूंगा, हालांकि ये सिलेबस में है, लेकिन जो ये जो टॉपिक है एग्रीकल्चर और एग्जेम्प्टेड इनकम की बात चल रही है यहाँ पे, यानी ये वाला पार्ट, इन पार्ट को और एग्रीकल्चर इनकम, इन पार्ट को मैं स्टूडेंट को सबसे लास्ट में भी करवाता हूं और मैं एडवाइस भी करता हूं कि सबसे लास्ट में करिए। तो जब कभी भी यूनिट वन करें तो इसको छोड़ के चले, क्योंकि पढ़ने का देखो जब तक आपको पता नहीं होगा कि किससे कनेक्टेड है, उसके पीछे लॉजिक और रीजन भी बताऊंगा। आपने पूरे यूनिट खत्म करना चालू किया, पता चला एग्जेम्प्टेड इनकम और एग्रीकल्चर इनकम के अंदर आपने एक से दो दिन वेस्ट कर दिए। वेस्ट टाइम नहीं हो सकता ना, अब तो, अब तो टाइम बचा ही नहीं है। तो एक दिन के अंदर, एक दिन आप चाहो तो एक या डेढ़ दिन में मान लो आप ये पूरा सिलेबस है। एक दिन का मतलब ये मत समझना कि चौबीस घंटे पढ़ रहे हो आप, एक दिन का मतलब आप चार से पांच घंटे पढ़ोगे, और वो डेडिकेटली। ऐसा नहीं कि आप पढ़ते भी जा रहे हो, टीवी भी देख रहे हो, पढ़ते जा रहे हो, इंस्टाग्राम चला रहे हो, पढ़ते जा रहे हो, WhatsApp पे बात कर रहे हो, उसमें एक दिन नहीं काम होता। एक दिन का मतलब फोन रहा स्विच ऑफ हो गया हमारा, पहले हमने पूरा कॉन्सेप्ट देख लिया वीडियो वाइज, और वीडियो के ऊपर काफी बच्चे बोल रहे हैं सर स्टार लगा दो, तो मैं कल स्टार लगा दूंगा इस वीडियो के ऊपर जो बच्चे लाइव में, कि इसमें से भी कौन सी क्लासेस देख लोगे तो आपका टॉपिक रिवाइज हो जाएगा। क्योंकि होता क्या है ना कि मैं क्वेश्चन जब बोर्ड पे करा रहा हूं ना, तो एक क्वेश्चन में मैं बीस मिनट लूंगा, और शायद आपको कॉन्सेप्ट पता है तो उसमें आप पांच मिनट में कर लो।
हो सकता है ऐसा कैपिटल गेन को मैं पढ़ूंगा, फिर समझाऊंगा, फिर पूछूंगा और आपको पता चला है ये तो है बस net sale consideration, cost of acquisition खत्म हो गया ये। तो मैं आधा घंटा ले सकता हूं बोर्ड पे करवाने में, लेकिन आप उसमें पांच मिनट भी लगा सकते हो। तो क्वेश्चंस पे उसी तरीके से मैं स्टार मार्क या क्वेश्चन अरेंज करूंगा जो बच्चे लाइव क्लास में रहते हैं या फोल्डर जिनके पास है, आ, कंटेंट वाले फोल्डर में मैं अपलोड कर दूंगा। ऑफलाइन वाले बच्चे भी इसी को फॉलो करें। सर रेजिडेंशियल स्टेटस अगर आपने पहले से प्रॉपर नोटिंग करी है तो I don't think कि आपको एक दिन से ज्यादा इसको रिवीजन के लिए चाहिए, फटाफट से रिवीजन हो जाएगा। हम रिवीजन चैप्टर भी बनाएंगे लेक्चर, जिसमें मेरी कोशिश रहेगी जैसे एक यूनिट है वन शॉट में पूरा एक घंटे में पूरा चैप्टर रिवाइज करा दिया जाए। पहले एक बार सिलेबस खत्म हो जाए तब मैं उसके ऊपर काम करना स्टार्ट करूंगा। सर फर्स्ट यूनिट खत्म होने के बाद अगर आप ये कर लेते हैं तो सर आप कैपेबल हो जाते हैं पंद्रह नंबर स्कोर करने के। तो सर देखिए एक दिन के अंदर आपके पंद्रह नंबर, जो बच्चे बहुत डरे हुए मैं उनको मैं सजेस्ट करूंगा, आपने क्या करा सर इसमें बेसिक कंसेप्ट करा, असेसमेंट ईयर, प्रीवियस ईयर और रेजिडेंशियल स्टेटस करा और आपके पंद्रह नंबर इसमें से पक्के हो जाते हैं। इस, इस तरीके से पेपर का पैटर्न डिजाइन होगा। सर एग्जेम्प्टेड इनकम क्यों छुड़वा दिया? क्योंकि जब ये सारे चैप्टर करेंगे हम, इसके अंदर ऑलरेडी सारे एग्जेम्प्टेड इनकम आ जाएगा। तो जब हम सारे चैप्टर को कवर कर लेंगे ना, तब पढ़ेंगे एग्जेम्प्टेड इनकम, तब आपका आधे घंटे का काम होगा। अभी एग्जेम्प्टेड इनकम आप पढ़ना चालू करोगे तो एक दिन भी लग जाएगा। तो उसी वाइज, क्योंकि सैलरी के सारे डिडक्शन है इसके अंदर, आपके इसके अंदर कुछ और डिडक्शन जो मैं बीच में क्लबिंग ऑफ इनकम में भी बात कर रहा हूं, कहीं ना कहीं मैं बात कर रहा हूं, तो वही इसके अंदर है। तो मैं एक बार पहले पूरा किताब, पूरे चैप्टर खत्म कर दूं, फिर बोलूंगा एग्जेम्प्टेड इनकम आओ, एक दिन मैं लिस्ट बता दूंगा और कनेक्ट करता जाऊंगा। सर आपको देखो ये पहले कर रखा है, ये कर रखा है, आपको लगेगा ये तो पता ही था, चैप्टर फालतू का अलग से बनाया हुआ है ये। सर ये हो गया हमारा डन। अब आ जाता है unit two, so important. Unit two में एक सैलरी चैप्टर है, एक हाउस प्रॉपर्टी है। हमें अब पता है कि हमारा नेचर क्या रहता है कि जब हम किसी चीज के साथ बहुत टाइम तक स्पेंड करते हैं तो वो बेकार लगने लगता है। सेम ऐसे सैलरी थोड़ा बड़ा चैप्टर है, अगर हमने इसको दो से तीन दिन रखा तो शायद income tax ही बेकार लगने लगे, ठीक है ना। तो इसलिए मैं वो चैप्टर फोकस करूंगा जिसको करने में आपको इंटरेस्ट आता जाए। तो सर सैलरी नहीं करेंगे, पहले आपने करना है income from house property. Sir ये यूनिट आपका बीस नंबर का है, दस नंबर का ये इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी करते ही आप दस नंबर स्कोर कर लोगे। और मैं इसके लिए डेज रिवाइज की बताऊं ना तो मैं दो दिन दे रहा हूं, लेकिन ये दो दिन मैंने ज्यादा बता दिया है और ये मार्क्स है।
दो दिन मैंने ज्यादा बता दिया, जिसने कर रखा है पहले से चैप्टर उसके लिए तो सर आधे दिन का काम है, जिसने नहीं कर रखा वो दो दिन में इसको खत्म करेगा, सारा वीडियो देखेगा पहले, देखने के बाद फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस करेगा। इसमें भी हालाँकि बहुत सारे मैंने वीडियोस डाले हुए हैं, मैं इसको भी शॉर्ट कर दूँगा ताकि आपका सिलेबस भी कंप्लीट हो जाए और एग्जाम ओरिएंटेड सारा प्रिपरेशन भी हो जाए। सैलरी सर अभी हाथ मत लगाइएगा, सैलरी में टाइम लगेगा, जिस सिचुएशन से बोल रहा हूं, यानी पहले आप ये खत्म करोगे, ये खत्म करने के बाद ये टेस्ट भी मैं इसी सीक्वेंस में लेने वाला हूं। पहला जो टेस्ट मैं दस के बाद दूँगा ना, ये पहले यूनिट में उठा के मैं टेस्ट दूँगा, दूसरा टेस्ट मैं लूँगा पहला यूनिट प्लस एचपी, दोनों को जोड़ के लूँगा, यानी जोड़ता जाऊँगा अगला चैप्टर। सर तीसरा यूनिट जो कहता है ना, ये भी हमारा पच्चीस नंबर का यूनिट है, जिसके अंदर है हमारा पीजीबीपी और एक है हमारा कैपिटल गेन और एक है हमारा अदर सोर्स। तो सर नंबर वन पे मैंने बता दिया और टू पे भी बता दिया। इस चैप्टर को नंबर थ्री पे उठाना है आपको स्टडी के लिए, नंबर फोर को उठाइए कैपिटल गेन। सर जब कैपिटल गेन करेंगे ना तो जो बच्चे लाइव क्लासेस में थे ठीक है ओके, बट जिनके पास टाइम नहीं बचा तो वो स्पेशल केस जो करवाए थे इंश्योरेंस वाले या फिर आपका compulsory acquisition by the government और कंपनसेशन एनहांसमेंट, वो वाला टॉपिक आप स्किप भी कर सकते हो, एग्जाम में नहीं पूछा जाता वो टॉपिक। बाकी इसके अंदर मेजरली आपको पढ़ना है फिफ्टी फोर की सारी सीरीज जो कि आएगा, उसमें भी एग्जामिनर ने बोला हुआ है कि फिफ्टी फोर और फिफ्टी फोर बी के हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन और फिफ्टी फोर एफ के प्रैक्टिकल क्वेश्चन में इंप्लीमेंटेशन करेंगे, बाकी थ्योरेटिकल हम पूछ सकते हैं, उसका भी एग्जामिनर ने शेड्यूल बोला हुआ है। तो सर इसके बाद नंबर चार कितने नंबर का एग्जाम में क्वेश्चन आएगा सर? टेन मार्क्स। सर कितना टाइम लगाएँ? इसके अंदर दो दिन लगेंगे सर। तो सर डेज काउंट करिए आप एक बार, आपका इसमें मान लेते हैं डेढ़ दिन लग गया, यहाँ पे मैंने दो दिन आपका चार पांच साढ़े पांच दिन मैं आपके ले चुका हूँ रिवीजन के पर्पज से। अब इतने दिन में आप कितने नंबर स्कोर कर सकते हो पांच दिन के अंदर? दस, बीस और पैंतीस नंबर। आपका थर्टी फाइव नंबर पास होने के लिए सिर्फ चाहिए तीस नंबर, ठीक है। तो आप अगर पांच दिन भी सिंसियरली पढ़ लेते हो ना तो पास तो वैसे हो जाओगे, तो पास होने की टेंशन तो पहले छोड़ दो आप। तो आपको पासिंग मार्क्स चाहिए होता है तीस और आप थर्टी फाइव मार्क्स का कर लेते हो इस तरीके से। इसके बाद सर क्या करना है, इसके बाद हमें साथ के साथ जैसे ये चैप्टर करेंगे, पहले हम स्टार्ट करेंगे डिडक्शन, पहले हम स्टार्ट करेंगे डिडक्शन। सर नंबर वन पे ये हो गया, नंबर वन और टू, मैं नंबर भी डाल देता हूं ताकि आप बाद में जब पीडीएफ मिले तो आप लिख लेंगे। सबसे पहले नंबर वन पे ये वाला पार्ट किया, नंबर टू पे ये वाला पार्ट किया, नंबर थ्री पे ये वाला पार्ट किया और ये हमें नंबर फोर पे करना है। और सर नंबर फाइव पे आ जाते हैं, ये पार्ट करना है।
सर डिडक्शन में हालांकि मैंने पूरे के पूरे चैप्टर नहीं दिए, डिडक्शन के अंदर पूरे चैप्टर नहीं दिए, लेकिन मैंने डिडक्शन में वो टॉपिक जरूर कराया जो इससे रिलेटेड है। तो सबसे पहले इसको करना है सर, इसके अंदर कितना लेना है आपको, हाफ डे लेना है। ज्यादा हाफ डे मैंने ज्यादा बोल दिया क्योंकि थ्योरेटिकल पार्ट है, समझने वाला है, तो इसके अंदर हाफ डे लीजिए। सर जितना आप करेंगे इसमें से कितने मार्क्स का क्वेश्चन आएगा सर, सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन फिक्स है कि इसमें से पूछा ही जाएगा। सिक्स मार्क्स का इसके अंदर से क्वेश्चन फिक्स है कि पूछा जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। अच्छा सर सिक्स मार्क्स का इसमें से अब कितने नंबर स्कोर हो गए आपके, इकतालीस नंबर हो गए। ऑलमोस्ट आप फिफ्टी परसेंट से अबव जा चुके हो मार्किंग स्कीम, क्योंकि सेवेंटी फाइव का पेपर आएगा, सेवेंटी फाइव का आधा जो होता है वो कितना होता है, साढ़े सैंतीस। तो आप इकतालीस नंबर का कवर कर लेते हो कितने दिन में, मात्र छह दिन के अंदर अंदर। अब सर इसके बाद आगे पढ़ते हैं और क्या पढ़ेंगे सर इसके बाद। अब इसके बाद हालांकि चैप्टर बहुत सारे दिख रहे हैं, आप क्लबिंग ऑफ इनकम को उठाएंगे इसके बाद। सर क्लबिंग ऑफ इनकम कितने दिन में लगना है, लास्ट क्लास में मैंने पैंतालीस से पचास मिनट में खत्म किया था चैप्टर, आप हार्डली वीडियो देखते भी है, तो आपका ये मैं मान के चलूं तो ये टू आवर्स में आप इसको रिवाइज करके लिख के खत्म कर लेंगे। सर सवाल इसमें से छह नंबर का पूछा जाएगा, इसमें से सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे आपके, इस बात का ध्यान रखिएगा। क्लबिंग ऑफ इनकम के बाद सर अभी भी बहुत सारी चीजें हैं यहां पे गिवन। अभी मैंने क्या छोड़ दिया सर, सैलरी छोड़ दिया, पीजीबी भी छोड़ दिया, और इधर से मैं अब आगे आता हूं। सर इसके बाद हमें जो चैप्टर पिक करना चाहिए वो पिक करना चाहिए setup and carry forward. Sir मैं भी इसको खत्म करने में ज्यादा से ज्यादा दो क्लासेस लूंगा मैं, और ये आपका फाइव आवर्स के अंदर ये चैप्टर पूरा खत्म हो जाएगा जब आप खुद पढ़ोगे। मैं दो घंटे में खत्म कराऊंगा, आप फाइव आवर्स लोगे। क्यों लोगे लेंगे सर फाइव आवर? क्योंकि आप लिख के भी करोगे ना, आपको याद भी तो करना है साथ के साथ, उसके हिसाब से। अभी मैंने हालांकि ये चैप्टर आपका खत्म हो, अब मान के चलो खत्म ही है ये, एक दिन मैं अभी स्टार्ट करूंगा और ये फिनिश्ड हो जाएगा, इसमें ज्यादा कुछ ऐसा नहीं है। सर ये चैप्टर हमने खत्म कर लिए, इसके बाद क्या करना चाहिए सर? अब देखिए आपका ये टॉपिक आता है एक, इसके बाद ये टॉपिक आ गया, ये टॉपिक मतलब कुछ टॉपिक्स है, इस टॉपिक को बाद में बात करेंगे। अब आ जाइए सर कौन से सर सैलरी करेंगे इसके बाद, नंबरिंग देखते जाइएगा आप, सैलरी करिएगा सर, सैलरी आपके एग्जाम में फिफ्टीन मार्क्स का आएगा। सर सैलरी करिएगा, सैलरी आपके एग्जाम में फिफ्टीन मार्क्स का हंड्रेड परसेंट आएगा, कुछ भी हो जाए सैलरी नहीं छूटेगा। सर सैलरी जब फिफ्टीन मार्क्स का आएगा तो ऐसे सिचुएशन में कितना टाइम लेना चाहिए? मैं कहूंगा चार दिन।
देखिए आप जब पढ़ेंगे ना तो कुछ चीजें ऐसी है जिसके अंदर आप ज्यादा टाइम लेंगे। मैं सैलरी में टाइम बोल रहा हूं, चार दिन लेना है आपको, मतलब कम से कम दस से पंद्रह घंटे तो आपको देने हैं। क्यों सर? क्योंकि आप अच्छे से करोगे सवाल तभी आप अटेम्प्ट कर पाओगे, नहीं तो एक पॉइंट की वजह से भी आपका पूरा सवाल गलत हो जाएगा। मैं टाइम डिस्ट्रीब्यूशन की बात करूं तो सर कितने दिन हो गए, यहाँ पे दो दिन थे मान लेते हैं, और दो दिन के बाद यहाँ पे आपके हो जाते हैं कितने दिन, चार दिन और दो छह दिन, तो कितने हो गए टोटल आठ दिन। यहाँ पे मैंने आपको बोला दो दस दिन, और ये मान लेते हैं सब मिला के एक दिन, तो ग्यारह से बारह दिन मान लेते हैं। एग्जाम के हमारे एग्जैक्टली बात करें तो आज सात है, अट्ठाईस को पेपर है, उससे पहले program का पेपर है रेगुलर कॉलेज का, तो मान लेते हैं पच्चीस को पेपर है, तो पच्चीस से और आज से बात करें तो दस से पंद्रह दिन का टाइम है, और कितने दिन हो गए हमारे बारह दिन, ठीक है। अब इसके बाद सर जो program वाले बच्चे हैं उनके लिए इतना करने के बाद एक दो चैप्टर और भी करेंगे। मैं program की बात कर रहा हूं sir. Computation of total income of individual, sir tax liability individual. अब यहां पे आ गया five leading case. Sir five leading case सिर्फ ऑनर्स के अंदर है, और five leading case proper theoretical case है, जिसमें शीला कौशिक का केस है, राजा बिनोय कुमार का केस है, और भी डिफरेंट डिफरेंट केसेस है जो कि मैं करा दूंगा। एक दिन हार्डली मुझे कराने में लगेगा। अब इससे ये ना computation of total income, computation of total income का मतलब होता है कि सारे चैप्टर आपको आता है, एग्जामिनर एक कॉम्बो क्वेश्चन बनाएगा जिसमें सैलरी भी डाल देगा, जिसमें एचपी भी डाल देगा, जिसमें अदर सोर्स भी डाल देगा, जिसमें कैपिटल गेन भी डाल देगा, और बोलेगा सभी इनकम को टोटल करके दिखाइए। तो सर ये चैप्टर कोई बच्चा तो स्टार्टिंग में कर ही नहीं सकता। ये जो दोनों चैप्टर है, अगर आपने ये सारे के सारे चैप्टर फिनिश कर लिए तो ऑटोमेटिकली ये चैप्टर आपको आता है, अलग से इंडेक्स बना के भले ही दे रखा है, लेकिन ये चैप्टर आपको पहले से आता है अगर आपने बाकी कर लिया तो। मैं तो इसके लिए तो टाइम लूंगा ही नहीं करने के लिए, ये आप सेल्फ प्रैक्टिस करोगे जब आपका पूरा सिलेबस होगा। तो यहां से देख लो ये सिलेबस भी रिड्यूस हो गया, यानी यहां से यहां तक की मैं बात करूं तो सर इसकी तो टेंशन लेनी ही नहीं है आपको। यानी सर यहां पे ये तीनों चैप्टर भी खत्म हो गए, यहां से ये सारा भी खत्म हो गया, सैलरी हाउस प्रॉपर्टी। अब पीजीबीपी की बात करते हैं। सर पीजीबीपी में कितना टाइम लगेगा? ऑनर्स वाले बच्चों को इसमें ज्यादा टाइम लगेगा, program वाले बच्चों को हार्डली वन डे, और ऑनर्स वाले बच्चों को जितना टाइम लग जाए लास्ट चैप्टर हम ये पिक करेंगे। program वाले बच्चों को एक दिन लगेगा। सर टैक्सेबल इनकम कैसे कैलकुलेट करनी है, फॉर्मेट बता, मैं सारी चीजें बताऊंगा, ऐसा नहीं कि मैं नहीं बता रहा, बताऊंगा उसको।
program के अंदर, bcom program के अंदर सर इसमें से क्या पूछा जाएगा? ओनली डेप्रीशिएशन का कॉन्सेप्ट, जो कि मैंने सैलरी में भी छुड़वाया था, जो कि मैंने कैपिटल गेन में भी छुड़वाया हुआ है। डेप्रीशिएबल एसेट्स, सिर्फ डेप्रीशिएशन सेक्शन 32। ऑनर्स वालों के अंदर इसके अंदर रिसिप्ट एंड पेमेंट देंगे और उसके हिसाब से पूछेंगे इनकम निकालना। इतना मुश्किल नहीं है, सिंपल सा है, बस वहां पे कुछ सेक्शन है 44 ए, 44 एडी वगैरह, वो हम आराम से कर लेंगे। तो सर program वाले बच्चे जब करेंगे, अभी हालांकि मैंने ये चैप्टर नहीं कराया, लेकिन जब मैं करा दूंगा तो रिवीजन करने बैठोगे तो आप ध्यान रखना इसको आप 2 डेज में रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। 2 डेज में आप रिवाइज कर सकते हो डेप्रिसिएशन। ऑनर्स वालों के लिए मैं लास्ट के अंदर ये बता दूंगा, जब चैप्टर होगा ना तो उसके के हिसाब से। तो आप, मैं सबसे पहले बोलूं तो इसकी तो टेंशन छोड़ दो। देखो ये भी आपने कर लिया, ये भी आपने कर लिया, सीक्वेंस देखना ये भी। अब other source 1 day sir, मैं अदर सोर्स इसलिए नहीं ले रहा, मैं अभी चाहूं तो करवा दूं अदर सोर्स। अदर सोर्स में से क्या क्वेश्चन आएगा? कोई भी 6-7 इनकम बताइए जो कि अदर सोर्स के अंदर आता है। तो इतनी सारी इनकम आपको भी पता है, नॉर्मली आपका इंटरेस्ट है, डिविडेंड है, या फिर आप तो बस उसको एक सिस्टमेटिक वे में करेंगे, 1 डे में अदर सोर्स खत्म हो जाएगा। अब जो बच्चे स्केयर्ड हैं कि सर हमारा सिलेबस कब खत्म होगा, हमारा सिलेबस कब खत्म होगा, उसके लिए ये वाला पोर्शन खत्म कर चुके हैं ऑलरेडी, बस एक एग्रीकल्चर इनकम रहता है, ये 1 डे लूंगा मैं। आप देखिएगा, काउंट कर लीजिएगा। मैं 15 तारीख क्यों बोल रहा हूं सिलेबस में खत्म कर दूंगा 15 तारीख तक, कुछ क्योंकि कुछ प्लानिंग है। 1 डे में ये खत्म करूंगा एग्रीकल्चर पूरा, इसके बाद ये पूरा हो चुका है ऑलमोस्ट डन। एग्जेम्प्टेड इनकम मैंने बोला कि एक दिन बस रीडिंग करना है, क्योंकि जब मैं कर लूंगा सारा तो रीडिंग रहेगा। तो यूनिट 1 मेरा खत्म, यूनिट 2 पहले ही हम खत्म कर चुके हैं, इसके अंदर कुछ भी पेंडिंग नहीं है। हाँ, कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए करना है तो वो हम कर लेंगे। जैसे सैलरी के अंदर बच्चे बोल रहे हैं कि सर रिटायरमेंट वाले भी कुछ क्वेश्चंस करा दो, आप ट्राई करिए, होंगे, करोगे तो होंगे। अगर सोचोगे ना कि मैंने रिटायरमेंट वाले पोर्शन नहीं कराया तो नहीं होगा, ऐसा नहीं है, मैंने प्रोविजन सारे करा दिए हैं आपको। सर इसके अंदर कैपिटल गेन हो चुका है, अदर दिन अभी यहां से यहां तक देखो तो एक दिन मुझे इतने पूरे सिलेबस में लगेगा, एक दिन मेरा इसमें जाएगा, 2 दिन काउंट हो गया, यानी सिलेबस पेंडिंग में सिर्फ 2 दिन है। इधर आ जाइए सर, क्लबिंग खत्म कर चुके हैं, सेटअप में एक दिन लूंगा तो कितने दिन का सिलेबस पेंडिंग रह गया, 3 दिन का पेंडिंग रह गया। डिडक्शन में पेंडिंग में एक दिन लूंगा मैं, कितने दिन का पेंडिंग रह गया, क्योंकि बैलेंस के जो डिडक्शन है एटी जी के हो, चाहे आपके एटी क्यू बी के हो, चाहे यू के हो, सारे करवाने हैं। 4 दिन का सिलेबस मेनली आपका रहता है यहां पे पेंडिंग।
अब बात करते हैं सर, मैं पीजीबीपी को लास्ट में इसलिए ले रहा हूं, मैंने 15 तक कहा है सर सिलेबस करा दूंगा, 15 तक आपका 95% टू 98% हो जाएगा। पीजीबीपी को मैं इस तरीके से लेके चलूंगा कि टिल एग्जाम तक भी आपके धीरे धीरे प्रोविजन चलते रहे और इधर रिवीजन और टेस्ट चलते रहे तो फर्क नहीं पड़ेगा, उसके हिसाब से देखा जाए तो। पीजीबीपी वाला कॉन्सेप्ट जो रहेगा ना, हाँ 16-17 तक एग्जाम में आने वाला सारा टॉपिक हो जाएगा। उसके बाद आपके बीच बिटवीन द जो मैं प्रैक्टिस क्वेश्चन की बात कर रहा हूं, जैसे 10 ईयर के क्वेश्चन हो गए वो करेंगे। तो देखा जाए तो 4 से 5 दिन, आज 7 तारीख है, 4 से 5 दिन मुझे लगने हैं इस पूरे सिलेबस को अच्छे से खत्म करने में। अब बात करते हैं सर, इस यूनिट पे डिस्कशन नहीं चल रही, इस यूनिट का आपको सिर्फ रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेगा, क्योंकि लाइव में मैंने देखा यूटिलिटी यहाँ पे एक्सेल का खोल के देख लिया, फिर दिक्कत हो रही है टाइप करने में, तो मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके वो वीडियो कल सुबह 11 बजे तक अपलोड हो जाएगा, कुछ पार्ट अपलोड, क्योंकि इसके अंदर 20 सीट है टोटल, 20 सीट, तो हर एक सीट को मुझे समझाना है कि इस कॉलम में क्या आएगा, इसमें क्या होगा। तो वीडियो ब्रेक कर करके फिर उसके बाद एक मर्ज वीडियो करके आपका कल 11 बजे तक या 12 बजे तक अपलोड कर देंगे। सर इसमें क्या आता है sir, preparation of income tax return. Sir exam में क्वेश्चंस की बात कर रहा हूं, एग्जाम में, एग्जाम में सिर्फ income tax रिटर्न कब अप्लाई होगा नहीं होगा ये पूछा जाएगा। बाकी फाइलिंग रिटर्न, मैनुअल, ऑनलाइन, ये सारे आपके इंटरनल असेसमेंट के पार्ट हैं, एग्जाम ओरिएंटेड पार्ट नहीं है। तो अगर मैं पेपर की बात करूं जो एग्जाम होगा 75, उसमें इसका कंट्रीब्यूशन ना के बराबर होगा, ऑप्शन में रहेगा। तो इस यूनिट को जो बच्चा छोड़ भी देता है फाइनल पेपर के लिए कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन रियल लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है और इंटरनल कॉलेज के लिए इंपॉर्टेंट है। जो बच्चे डर रहे हैं कि सर सिलेबस कैसे खत्म किया जाए, मैं उनको एक प्रोविजन बता रहा हूं, सर एक इस यूनिट को आप छोड़ सकते हो, मैं तो कराऊंगा ही। अब रहा सर कितने लेक्चर लोगे, कितने चैप्टर, मैंने बोला कि सर आपका सिलेबस 5 दिन में खत्म हो जाएगा। अब 5 दिन के बाद मैं 100 लेक्चर बना दूं, आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए। आपको जो यूजेबल कंटेंट होगा वो मैं स्टार लगा दूंगा उसके ऊपर, वो आप करिए, और एक्स्ट्रा कंटेंट के लिए एक्स्ट्रा कर दूंगा। और ऑफलाइन वाले बच्चे भी, जैसे कि मैंने टॉपिक करा दिया है तो वो परेशान ना हो, मैंने बोल दिया कि 11 बजे क्लास अगर मैं दिन में लूंगा तो वो इस बात को लेकर पर मैं एक्स्ट्रा टॉपिक और वो बता दूंगा। जिनको लगता है सूटेबल सर हमें आगे फ्यूचर में काम आएगा तो कर लेना चाहिए तो आ जाइएगा, जिसे नहीं लगता तो वो जरूरी नेसेसिटी नहीं रहेगा वो वाला पार्ट। क्योंकि कुछ बच्चे कह रहे हैं सर दिन में जो ऑफलाइन वाले कॉलेज जाते हैं हमारा छूट जाएगा, ये हो जाएगा, तो मैंने इसलिए सोचा कि भैया दिन में छूट जाएगा तो फिर कोई फायदा नहीं है, तो वही टॉपिक कराया जाए जिनसे उनका एग्जाम पे फर्क नहीं पड़ेगा, सीधी सी बात है। तो ये सारा का सारा स्ट्रेटेजी है। अब फाइनली एक कंक्लूजन में हम बात करें कि सर इतनी सारी बात समझ गए, हमें करना कितना है। तो सबसे पहले आपका point number 1 basic, sir basic के अंदर असेसमेंट ईयर प्रीवियस ईयर सब आ गया। चैप्टर नंबर 2 आपका रेजिडेंशियल, Chapter number three house property, chapter number चार कैपिटल गेन, चैप्टर नंबर पांच डिडक्शन जो सीक्वेंस लेना है, चैप्टर नंबर छह क्लबिंग। और सर क्लबिंग ऑफ इनकम को ना अलग से भी बोलते हैं, सिलेबस में देखोगे तो कहीं क्लबिंग ऑफ इनकम मिलेगा ही नहीं, इसको बोलते हैं income other person aggregation of income book के नाम से बोला जाता है। चैप्टर नंबर सेवन सेट ऑफ, एक बच्चा जो कुछ बच्चे यूट्यूब पे भी क्लास लेते हैं वो तो ये कहना है कि सर ढाई महीने से मैं वीडियो देख देख के परेशान हो चुका हूं, तो अब मेरा कोई गलती नहीं है उसके अंदर, आपका देखो जितनी क्लासेस है वो तो लेनी पड़ेगी, क्योंकि सैलरी के अंदर काफी सारी क्लासेस थी। अब मैं तो सिलेबस कराऊंगा ना, मैं ऐसे सिर्फ बोल दूं कि income tax और बोलूं चलो सिलेबस खत्म, तो बात नहीं बनेगी। आठवें नंबर पे आपको करना है सैलरी, और नौवें नंबर पे आपको करना है सर इसके सपोर्टिंग में, नहीं नौवें नंबर पे पीजीबीपी तो नहीं लेंगे हम, नौवें नंबर पे लेंगे अदर सोर्स, और सर दसवें नंबर पे हम करेंगे, और ग्यारहवें नंबर पे मिसलेनियस, और बारहवें नंबर पे आपका पीजीबीपी में। अब एक बात ध्यान दीजिएगा, पीजीबीपी के अंदर मैं क्या-क्या कवर करूंगा, बिजनेस एंड प्रोफेशन, ऑनर्स के अंदर ना पार्टनरशिप फर्म भी है, मैं वो चीजें पीजीबीपी के अंदर कवर करूंगा। इंडिविजुअल असेसमेंट वो मैं यहीं कवर कर लूंगा। अलग से आपके यूनिट जो दे रखा है वहां पे मैं ना जाके मैं यहां से कनेक्ट करके कर लूंगा। तो इंडिविजुअल असेसमेंट या पार्टनरशिप फर्म की लाइबिलिटी कैलकुलेशन वो मैं यहीं पे कवर कर लूंगा, वहां पे मैं लेके नहीं जाऊंगा, जिस हिसाब से मैं लेके चलूंगा। सर इसके बाद एग्रीकल्चर इनकम और लास्ट में लीडिंग केस जो है जो है वो करेंगे। ये सारा चैप्टर हमारा है। अगर मैं कितने कर चुके हैं, एक दो, सर वन डे लीजिए, खत्म। एक ये मैंने हालांकि बताया वन डे में करने वाला चैप्टर है ये, ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकता, सिर्फ ट्वेंटी फोर बी जो बच्चे पहले से कर चुके हैं इस हिसाब से रिवीजन करिए।
कुछ में मैंने कम जानबूझ के लिखा हुआ है। और सर ये मैक्सिमम जितना भी लग जाए कम है। सर एक दिन, दो दिन, चार, पांच, छह, चार, दस, एक ग्यारह और बारह तेरह दिन में आपका सिलेबस खत्म हो जाता है। program का ऑनर्स का पेपर 28 को है तो सभी का पेपर खत्म होगा। जैसा करवाया जा रहा है ना, आप पेपर का पैटर्न आप बुक से करते हुए क्वेश्चन तो डेफिनेटली सॉल्व हो ही जाता है। कुछ बच्चे ना एग्जाम के टाइम पे सबसे बड़ी गलती करते हैं कि वो उन क्वेश्चन के चक्कर में पड़ जाते हैं जो मुश्किल है। मुश्किल इन द सेंस जिसके अंदर आउट ऑफ बॉक्स कुछ पूछा गया है। आपके गिरीश आहूजा बुक में इलिस्ट्रेशन और एक है प्रॉब्लम, प्रैक्टि-, एक इलिस्ट्रेशन भी है, इलिस्ट्रेशन के अंदर ही प्रॉब्लम भी है, और एक है आपका प्रैक्टिकल प्रॉब्लम जिसके आंसर छोटे-छोटे गिवन है। उन सभी को मैं बोलता हूं कि अवॉइड करें करने से। आप सीधा उसमें सिर्फ क्या करें जाके अपेंडिक्स, उसके अंदर पिछले 15-20 साल के क्वेश्चंस पेपर हैं, उन अपेंडिक्स में से भी मैं कुछ क्वेश्चन बोलेंगे सर अपेंडिक्स में के, मैं अपेंडिक्स के लगभग लगभग 50% क्वेश्चन मैं बोर्ड पे करता हूं। आप चेक करोगे, जब करोगे ना तो कुछ ना कुछ आपको मिल रहा होगा। उन्हीं अपेंडिक्स के क्वेश्चन मैंने 10 ईयर में भी डाले, 10 ईयर बेसिकली पास्ट ईयर के ही क्वेश्चन है, और 10 ईयर को कर लें और 10 ईयर के पहले चैप्टर वाइज खत्म करें, फिर पेपर वाइज भी खत्म कर लें आप। तो ये सारा का सारा प्लान है जो कि आपको करना चाहिए।
तो मैंने कोशिश किया है कि आप सभी का पूरा का पूरा डाउट खत्म हो जाए। बहुत रेयर चैप्टर है, बहुत कम चैप्टर है, आपके सामने चैप्टर्स बता दिए, डेज भी बता दिए, इसी के हिसाब से प्लानिंग करिए। लेकिन फिर भी यूट्यूब पे काफ़ी सारे बच्चे, आ, बहुत डरे हुए हैं। और एक स्टूडेंट का मैंने उसके अंदर, आ, देखा कमेंट में कि सर मैं थक चुका हूँ कि कितनी वीडियो आएगी, ढाई महीने से मैं क्लासेस रेगुलर ले रही हूँ, मुझे लग रहा है कि अब income tax ख़त्म होगा। तो मैं देखो यूट्यूब पे तो मैं सारी क्लासेस डाल रहा हूँ, सारी, और इनफैक्ट मैं बहुत सारी क्लासेस क्वेश्चंस के कट कर रहा हूँ, रेगुलर में तो इससे भी ज़्यादा हुई हैं क्लासेस। अब बच्चे कह रहे हैं कि सर मैं वीडियो देख के थक चुका हूं, तो इसका एक ही प्रोविज़न है। देखिए यूट्यूब पे हर तरीके के बच्चा है, मैं ये नहीं कह रहा कोर्स बाय करिए, लेकिन जो बच्चे कैपेबल हैं सर, जो बच्चे कैपेबल हैं, मैंने वीडियो के ऊपर स्टार लगा दिया है। सैलरी की अगर सैंतीस क्लासेस है तो आपकी सैलरी 12 से 15, 12, 10 से 12 क्लासेस में ख़त्म कर दिया जाएगा। मैं वो चीज़ें आपको गारंटीड देता हूं कि एप्लीकेशन पे अगर 100 वीडियो है तो मैं 50% वीडियो रिड्यूस कर दूंगा, जिससे आपका फर्क कोई नहीं पड़ेगा, कॉन्सेप्ट सारा क्लियर होगा, प्रैक्टिस आप अपने आप करेंगे। जैसा कि मैंने बताया था कि प्रैक्टिस करने में आप कम टाइम लेंगे मुझसे, क्योंकि मैं तो पूरा समझा के करता हूं तो टाइम लेता हूं।
सर प्राइस क्या होगा? सर एक नॉमिनल प्राइस होगा। हर बार मैं नॉमिनल प्राइस बोलता हूं, किसी बच्चों को कोई भी दिक्कत हो नीचे पिंग में मैं कस्टमर केयर नंबर दे रहा हूं, कस्टमर केयर नंबर पे जाइए, अपने डाउट को बताइए। जो मेरे कोर्स, वैसे कोर्स का प्राइस बारह सौ पचास रुपए है, जो मेरे कोर्स के प्राइस को अफोर्ड नहीं कर सकता लेकिन उनको यूट्यूब पे प्रॉब्लम आ रहा है, उस कस्टमर केयर पे बात करिए, आपको बेस्ट और सस्ते से सस्ता जो बन पाएगा आपके लिए करा जाएगा। मैं आपके लिए हमेशा स्टैंड करूंगा। जो मिनिमम प्राइस आपका लगता है आप उनसे बोलिए, बात करिए कि सर हम इतना अफोर्ड कर सकते हैं, डेफिनेटली उसमें आपको डिस्काउंट दे दिया जाएगा। मेरी बस यही है प्रोविज़न। बाकी मैं यूट्यूब पे लगातार वीडियो डाल रहा हूं, अब मेरी कोशिश है दिन में दो वीडियो भी डालूं। तो देखिए मैं तो अपनी तरफ से वीडियो ही डाल सकता हूं, लेकिन उसको सिस्टमेटिक प्ले लिस्ट भी बना दिया मैंने इनफैक्ट। तो मैं इससे ज़्यादा यूट्यूब पे मेरे पास ऑप्शन नहीं है कि मैं स्टार लगाऊं या फिर नहीं लगाऊं, वो यूट्यूब पे मेरे पास ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। सो that student मैं यही कहना चाहूँगा कि अब रुकना नहीं है आपने, दस से पंद्रह दिन बचे हैं, लग जाइए। मैंने दस बारह दिन में income tax ख़त्म करने का ठाना हुआ है, आप भी करिए, मैं गारंटी लेता हूँ आप छः घंटे काम करिए, मैं आठ घंटे काम करके दिखाऊंगा। तो आप स्टार्ट कर दीजिए, फिर मिलेंगे हम किसी नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी के बच्चों के कुछ डाउट्स थे, वो डाउट होपफुली क्लियर होंगे। Thank you so much. अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर करिए।